रुकर्णने अगे आठ मार्च नू मनाये गए अंतराश्ट्री महला दिवस मौके दिली विके आथ लीडर्शिप काउंसल वलों इंडिया हैबिटेट सेंटर विछ विशे समागम करवाया गया जिस विच वख हुआ कलावा दिनाल जुडिया महलामा दा पैनल बनाया गया है जिस वलों महलामा नो नवे मौके देंड बारे चर्चा कीती गई इस बाबत काउंसल दी वाइस चेयर परसन रमनजीत कॉर ने दस्या कि उना दा टीचा और वाले समय विच पारत दे हर सूबे विच काउंसल बनाओन दा है आर्च लिडर्शिप काउंसल तो आनू सारिया स्टेट स्विच मिलेगी बहुत जल्दी पंजाब दी वी काउंसल लॉंच होन वाली है पिशले दस दिना विच असी दिल्ली और यूपी दी दिल्ली हर्याना और चंदीगर दी काउंसल नो लॉंच किता है एदे नाल साथ दी वी स्टेटन विच लॉंच हों चुकिया है ते आर्च लिडर्शिप कांसल विखे कम की होगा सारिया जिनिया विमेन आर्टिस हैं पैन इंडिया उनना दा एक नेटवोग बनाया जाएगा हर स्टेट कांसल विच भी मेंबर्स रहाएगे दा मतलब 700 विमेन आर्टिस दा एक नेटवर्ग बनेगा जिड़ा की एक सपोर्ट सिस्टम प्लाटफॉर्म बनेगा जिदे विच असी नॉलेज शेरिंग कार सक देयां एक तुझे तो सिख सक देयां आरे क्राफ्ट्स बारे फंडिंग बारे CSR बारे मार्केटिंग की में कर है ते एक आर्टिस्ट यां जिन्यावी जरूरता हों दिया ने उना नूँ असी देखांगे ओदे उपर वर्क्शॉप्स और सेशन्स होंगे एक्जिबिशन्स होंगे यां कल्च्रल प्रोग्राम्स इवेंस फेस्टिवल्स किते जानगे ताकि असी सारे कठे मिलके एक ता है एनना ज्यादा मेहनत करनी पेंदी है अपने आपनो आदमिया तो ज्यादा प्रूफ करना पेंदी है ते क्यों सानू सिरफ दो तो पांच परसंट फंडिंग मिल दी है एदे उपर पूरा काम किता जाएगा होदे वास्ते पिछले साल इंटनेशनल विमेंस डेते ही असी एकनॉमिकली इंडिपेंडेंट विमें आर्टिस्स मुव्मेंट लॉंच किती है ते सानू उमीद है के इस पूरे यूनो कम दे थ्रू देनाल असी ऐस मुकाम नू पूरा कर सकांगे ते हॉली हॉली असी इक आवाज बनांगे जेड़ी सरकार तक पुंचाई जा सके कॉर् जेड़ी की इंसानियत नू इंसान नू इंसानियत सिखां दिये उदे विच फंडिये